मुझे बहुत अफसोस हुआ जब मैंने ओरतों को मस्जिद में नाचते हुए देखा क्योंकि ओरतों ने मस्जिद में मीलाद नभी के मोके पर जो नाच गाना गाया नात लगे थे गाना उन्होंने गाया और उसके बावजूद वो नाचने लगे मैं कहता हूँ कि ये गुमरापद मजहब काफिर मुर्तद लोग है औरतों को किस ने कहा कि तुम लोग मीलाद मनाओ मीलाद औरतों का नहीं अगर औरतों ने मनाना है तो गर में मनाईए मस्जिद में किस का हग बनता है कि आप जाईए और मस्जिद में मीलाद मनाईए ये बहुत बड़ा जुरुम है जो इन उर्तों ने किया है। उर्तों को ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यूंकि सबसे पहले मस्जिद का जो इस्जत है उन्होंने पामाल किया। दूसरी बात है कि औरत को इजाजत ही नहीं कि वो घर से बाहर निकले औरत की आवाज भी औरत ही है यानि परदा है लेकिन इन बेशर्म औरतों ने मस्जिद में आकर मस्जिद के अंदर मिलात के शकल बनाकर उन्होंने डांस किया उन्होंने जो गंदा हरकते की है मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि वजह क्या है कि हम मुसल्मान भी ऐसे काम करते हैं जो काफिरों के मुझ तशाबे हैं हम लोगों को क्या हो गया कि हमें पता भी नहीं दिन क्या चीज़ है अभी औरतों ने कौन समीराद मनाना है औरतों ने मस्जिद में कौन समीराद मनाना होता ह अगर औरोत ने मिलाद मनाना है तो जा के गर में मनाईे स्पीकर के बहुर मनाए लेकिन इन्होंने हद कर दी बेन्तिहा गंदा हरकत इन्हों ने किया है और मस्जिद में आकर मिलाद मनाने लगे और मिलाद भी ऐसे तरीके से न पर्दा न चादर सर के उपर बलके नाच गाना लगा के डांस करके इन लोगों ने ये गंदा हरकते की है दोस्तों ये हमारी और आपके गलती है क्योंकि हम लोग इनको देखकर हम खामोश रह जाते हैं लेकिन ये जो चीज़े हैं ये हमारे मज़भ पर हमारे अकीदे पर ऐसे पामाली हो जाती है कि इन लोगों की वज़ा से धीन इसलाम बतनाम होता है लेकिन अगर ऐसे औरतों को हम अंजाम न तक न पहुंचाए तो क्या होगा औरतों को तो सबसे पहले गर से बाइर निकलना नहीं चाहिए फिर ईद मिलादुन नभी के मौके पर ऐसे गंदे हरकत है वो भी मस्जद के दर्मियान मस्जद के अंदर मैं कहता हूँ इसे बड़ी गुमराही कोई नहीं है दोस्तों आपने ये वीडियो देख की होगे आप वीडियो देख भी सकते हैं लेकिन इन्हों ने जो हरकत लिकी है ये मुस्लमान की हरकत नहीं है बलकि यहूद नसारा की हरकत है जिशने ईद मिलादुन नभी का मतलब ये नहीं कि आप लोग जिशने ईद मिलादुन नभी इस तरीके से मनाएं जिशने ईद मिलादुन नभी औरतों के लिए जाइज ही नहीं है अगर औरतों ने मनाना है तो गर में मनाईए आगे शेयर जरूर करना है मिलते हैं अगली वीडियो में